पूरा देज भी सरमसार हुआ है और इसको लेकर कई लोगों ने बहुत सारा क्रोध, नाराजी, गुस्सा, मैं समझते हूँ कि जो जिस तरह की घटना है, किसी भी बेक्ति को एक दम हिला देने वाला, जन्जोड देने वाला, जो कि आप समझते हैं कि मैं मनिपूर की ऐजे ग एक बहुत बड़ा मतलब ऐसा ऐसी घटना उनको भी बहुत दुख हुआ होगा, कोई भी हो, किसी भी तरह की हमारी जो वहने हैं और इस तरह से जिन बेक्तियों ने किया है, ये बहुत ही हैवानियत कहना चाहिए, और ऐसे लोगों की उपर तो जितनी से कड़ी सजा होनी च चाहिए, और जहां तक सवाल है, मैंने आज देजीपी को भी बुलाया था, पूरी बात को संग्यान में लिया, और मैंने कहा कि जितनी जल्दी हो सके उन सारे आरोपि, जोनों ने इस तरह का दुसकर्म किया है, उनको गिरापतार करें, और कड़ी से कड़ी कारवाई करें, और जिस थाने में, चार मई की जब ये गटना हुई थी, और अठारा को जब रिपोर्ट हुई थी, तो अभी तक पुलिस के द्वारा, क्यों नहीं उसकी जाच करके, और वैसे आरोपियों को गिरापतार किया गया, और ये बहुत ही दुखद है, और मैंने निर्देश दि ताकि दूसरे लोगों को भविष में इस तरह का मतलब दूसास ना हो, पुरे देश के लिए भी एक बैसे हो, कि ऐसे बैक्ती जो इस तरह की मतलब एक घ्रनित और हैवी मतलब एक जो जिसको क्या बोलती है, कि जिनकी सर्म, लज्जा, मतलब कहना चाहिए कि एक आमानवीता की हद हो गई, जिसको जितनी निंदा करना चाहिए, वो भी कम है, और मैं चाहती हूँ कि ऐसे लोगों की उपर सक्तकारवाई हो, और इस प्रदेश के लोगों को भी मैं यही कहना चाहूंगी, कि ऐसे सर्मना घटना क के बाद कम से कम जो आज प्रदर्शन हो रहा है, बिरोध हो रहा है, हिंसक गतिविदी, उनको समात करना चाहिए, और एक मंच पर, दोनों, सब लोग बैठ कर, और जो भी उनकी मांग है, डिमांड है, यह उसका समाधान बैठके ही सुल्जाया जा सकता है, हिंसा से किसी का समाधान नहीं हो सकता है, किसी का भी लाब नहीं हो सकता है, और इसलिए मैं चाहूंगी कि इसे लोगों को जितनी जल्दी हो सके कारवाई होनी चाहिए, शक्त. एक स्टेट में तीन महीने से लगातार हिंसा की खबरे आ रही है, तीन महीने से आई स्थिरता है, क्या आको लगता है कि राजे सरकार के रूप में कुछ कमी रहे रही है, कुछ और करना चाहिए, तब नहीं हो पाया? देखिए, जहां तक है केंडरी के जो है, सरकार इस पे पूरा ध्यान दे रही है, 60,000 वी ऐसे आसाम राइफल, CRP, आपका रेपिडेक्स फोर्स और तवाम पुलिस, तवाम मिलाके आज 50, 60,000 की संख्या में हैं, लोगों की सुरिक्षा कर रही हैं, और इसलिए, बहुत लो फोर्स नहीं रहती, मैं तमाम फोर्स के जवानों को मैं बधाई देती हूं, धन्यवाद देती हूं, उन सारे अधिकारियों को, कि आज मनीपूर की जो जन्ता की सुरिक्षा और रक्षा करने में उनकी बहुत बड़ी भूमी का रही है, और मुझे विश्वास है, कि लोग चारा सद्भावना के साथ लोग रहते थे, वैसे ही मिलकर और फिर से एक नई सुरुआत करें, और इस मनीपूर को फिर से एक नई विकास की दिसा में हम आगे बढ़ाएं, यही मैं मनीपूर की प्रिदेश की जन्ता से कहना चाहती है। और निश्चित रूप से उनके उपर जो भी एक्षन है और जिस तरह की गटना है, वो कारवाई करने का उन्होंने अस्वस्त किया है, मैंने निर्देश दिया है। जो चल रहा है, मेथी वर्चस कूकी का। इन लोगों का जो भी कुछ दिमांड है, मांग है या जो भी कुछ है, इन सब को एक साथ बिठा के और इसको समाधान डूडना चाहिए। और साथ में सभी लोग मिल कर, मैंने सभी लोगों से अपील की, पोलिटिकल पार्टी, सामाजिक संस्ताइश और सभी नेता जो लोग मेरे पास आये थे इन सब लोगों से भी कहा कि इस मनिपूर में पीस लाने के लिए आप सब लोग सयोग करें अपील करें यहां की जनता को कि यह हिंसा छोड़ें और एक दूसरे के साथ एक सद्भावना बनाएं और मैं समझती हूँ कि सभी लोग यह सभी धर्वों के 10-12 लोग आए दिली से मेरे से मुलाखात की उन्होंने भी प्रात्ना की यहां मैं सांती लाने के लिए और कहा भी कि हम कोशिस करेंगे सब अपनी अपनी कम्यूटी में जाकर और इसको पीस लाने के लिए उन सब लोगों को समझाएंगे और मैं समझती हू और गंभीर एक चुनोती से जूज रहा है यहां के लोग और इस समय उनको एक बीच में आकर और सब को मिलकर यहां लोगों को एक प्रकार से सांती लाने की अपील करें लोगों को समझाएं तो मैं समझती हूँ कि जल्दी ही सांती आ जाएगी झाल झाल झाल